अफेयर्स की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। बच्चों आज हम करेंगे, क्योंकि कल क्लास हो नहीं पाएगी, कल एक आ, जाना है बच्चों हम लोगों को सहारनपुर, आप लोगों को पता होगा, ठीक है, सहारनपुर क्योंकि एक आ, प्रोग्राम है। तो अभी हम जो करने वाले हैं, आज का वीकली रिवीजन करेंगे, प्लस सुबह वाले सवाल करने वाले हैं, ठीक है, सुबह जो हमने सवाल किए थे। तो शुरू करते हैं, चलो बीच में फिर कोई बात होगी तो बीच में करेंगे, अभी पहले शुरू कर देते हैं रिवीजन सबसे पहले। तो किस राज्य के राज्यपाल ने जो राज्य मंत्रिमंडल द्वारा पारित ऑनलाइन जुआ निषेध विधेयक यानी एक prohibition of online gambling bill जो आया था उसे लौटा दिया? किस राज्य के राज्यपाल ने उसे लौटा दिया बच्चों जल्दी बताओ, किस राज्य के राज्यपाल ने उसे लौटा दिया है? तो क्या तमिलनाडु के राज्यपाल ने लौटा दिया है? क्या तमिलनाडु के राज्यपाल ने लौटा दिया है? जल्दी कमेंट करके बताओ। बिल्कुल तमिलनाडु के राज्यपाल कौन है? तमिलनाडु के राज्यपाल तो आर एन रवि हैं। कौन है बच्चों वहां के सीएम? तो सीएम वहां के हैं कौन, जल्दी बताओ? एम के स्टालिन, ठीक है। वहां के पहले डिप्टी सीएम भी कौन थे? एम के स्टालिन ही वहां के डिप्टी सीएम थे पहले, ठीक है बच्चों। चलो अगला क्वेश्चन है, क्योंकि बच्चों इसलिए शाम को क्लास रख ली क्योंकि फिर अगर ये वीकली रिवीजन रह जाता है ना तो फिर रह ही जाता है, तो है ना, सुबह वीकली रिवीजन तैयार नहीं था तो आज ये वीकली रिवीजन और आज के सवाल दोनों शाम को एक ही क्लास में हो जाएंगे। बाकी कल आपकी कोई क्लास करंट अफेयर की होगी नहीं, ठीक है। चलो अगले सवाल पे आ जाइए। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय स्वदेश दर्शन टू कार्यक्रम लागू करता है? तो आपको पता है पर्यटन मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म करता है बच्चों। इसमें क्या होना है, अभी इसमें पंद्रह राज्यों के जो तीस शहर हैं उनको डेवलप किया जाएगा, किसके तौर पे? टूरिस्ट डेस्टिनेशंस के तौर पे बच्चों, ठीक है। चलो तो पर्यटन मंत्रालय की ये पहल है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नासा का जो क्यूरियोसिटी रोवर है उसने हाल ही में किस ग्रह पर क्रिप्स्कुलर किरणों का को कैप्चर किया है? ठीक है बच्चों, क्रिप्स्कुलर जो शाम को गोधूली के टाइम पे जब सूरज बिल्कुल क्षितिज के नीचे जाने वाला होता है तब जो किरणें दिखाई देती हैं, तो उनको किया है मंगल ग्रह पे। क्या जल्दी बताओ? बिल्कुल मंगल ग्रह पे इन्होंने किया है, ठीक है, मंगल ग्रह पे इस टाइप के जो किरणें हैं इनको क्या किया है बच्चों? इनको किया है कैप्चर। कौन से उसने रोवर ने? तो क्यूरियोसिटी रोवर ने। पूछता है कई बार क्यूरियोसिटी रोवर किसका है? नासा का है। किस ग्रह से संबंधित है? मंगल ग्रह से संबंधित है। किससे? मार्स मिशन से संबंधित है बच्चों। किस गाने ने पचानवेवें ऑस्कर एकेडमी पुरस्कारों में बच्चों सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का अवार्ड यानी original song, best original song का तो ये जीता है बच्चों नाटू नाटू ने, ठीक है, नाटू नाटू है ना, ध्यान रखना है। हिंदी वर्जन में इसके में नाचो नाचो बोलते हैं, क्या बोलते हैं? नाचो नाचो बोलते हैं बच्चों, ठीक है। चलो ये फिल्म आया गया है रामचरण और जूनियर एनटीआर पर। किसने इसको कंपोज किया है? तो एम एम कीरावानी ने कंपोज किया है। किसने इसे लिखा है बच्चों? चंद्र बोस ने इसे लिखा है, ध्यान रखना है। एक और अवार्ड इस बार ऑस्कर में मिला है भारत को, कौन सा अवार्ड मिला है? तो वो मिला है बच्चों द एलिफेंट विस्पर्स को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट। क्या मिला है? Best documentary short subject award बच्चों।
मिला है। ठीक है, चलो मिशेल योह को क्या मिला है बच्चों? इन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। कौन सी फिल्म के लिए? Everything everywhere all at once. क्या इस मूवी को बेस्ट मूवी यानी बेस्ट पिक्चर का अवार्ड भी मिला है? Everything everywhere at all at once, इसको क्या बेस्ट पिक्चर का अवार्ड भी मिला है? बिल्कुल मिला है। क्या इसको कुल मिला के सात अवार्ड मिले हैं बच्चों इस मूवी को? बिल्कुल मिले हैं। क्या इस ऑस्कर में सबसे ज्यादा अवार्ड इसी मूवी को मिले हैं? Everything everywhere all at once, तो सबसे ज्यादा भी इसी को मिले हैं। क्या बेस्ट अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर का अवार्ड ब्रेंडन फ्रेजर को मिला है? बिल्कुल ब्रेंडन फ्रेजर को मिला है the well movie के लिए। किसके लिए? <laughs> The well movie के लिए। एलआईसी के अंतरिम अध्यक्ष यानी इंटरिम चेयरमैन, जब तक फुल टाइम चेयरमैन एलआईसी के नहीं चुन जाते तब तक इंटरिम जो है, इंटरिम चेयरमैन बने हैं सिद्धार्थ मोहंती। ठीक है, चलो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन 1956 में क्या हुई थी बच्चों? स्थापना हुई थी। ठीक है, क्या हुई थी? स्थापना। किस शहर में नई पहल भिखारी मुक्त शहर शुरू हुई है? जल्दी बताओ बच्चों, क्या ये नागपुर में शुरू हुई है? बिल्कुल नागपुर में ही शुरू हुई है। क्या 108वीं विज्ञान कांग्रेस भी वहीं हुई थी? जल्दी बताओ कमेंट करके। 108वीं विज्ञान कांग्रेस भी क्या नागपुर में हुई थी? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ भाई, क्या 108वीं विज्ञान कांग्रेस भी नागपुर में हुई थी? जल्दी बताओ बबलू, बादल, जल्दी बताओ बच्चों। सोनू गुजर, बिलीव इन, चलो सचिन, निखिल, चलो बहुत अच्छा, विशाल, चलो नागपुर में ही हुई थी वो भी ना। 108वीं विज्ञान कांग्रेस भी कहां पर हुई थी? नागपुर में ही हुई थी। मेरे बच्चों तेवतिया सर का फोन है, एक सेकंड रुको। जी सर, अगर डबल हो तो ज़्यादा ठीक है सर, ये नई वाली टी शर्ट वही आती है। हाँ है सर, है सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जी। नहीं नहीं नहीं, इसे ही कर लेंगे सर, इसे ही आप अभी मैं बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने काम चला दिया इस बार। ठीक है सर जी, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, पक्का सर, पक्का, ठीक, thank you sir, thank you, thank you.
चलो बच्चों भाई इसलिए सर का फोन आ गया, कल वहां के लिए टी शर्ट चाहिए ना, एक तो टी शर्ट है नहीं, थोड़ी छोटी वाली टी शर्ट है ना, इसलिए टी शर्ट तो बड़ी थी, लेकिन अभी हम लोगों को ना नौकरी के साथ फिर पढ़ाना तो टाइम मिलता नहीं अपने लिए, तो थोड़ा थोड़ा साइज ही बढ़ जाता है हर बार, है ना। चलो चलो बच्चों, तो ये हो गया नागपुर में, बिल्कुल ठीक है, ज्यादातर बच्चों ने कहा है नागपुर में, बिल्कुल सही है बच्चों, है ना। वर्ल्ड फूड इंडिया जो है 2023 का आयोजन 3 से 5 नवंबर को कहां किया जाएगा? तो बच्चों वर्ल्ड फूड इंडिया मैंने बताया था आपको, क्या नई दिल्ली में किया जाएगा? बिल्कुल नई दिल्ली में ही किया जाएगा, और फूड प्रोसेसिंग से संबंधित है। किससे संबंधित है बच्चों? फूड प्रोसेसिंग से संबंधित है। किससे? फूड प्रोसेसिंग से संबंधित है बच्चों, ध्यान रखना है। हाल ही में कौन सी मेट्रो पार्किंग शुल्क के लिए ई रुपया स्वीकार करने वाली देश की पहली मेट्रो बनी है? देश की पहली मेट्रो बन गई है बच्चों, ई रुपया स्वीकार करने वाली कौन सी मेट्रो बनी है जल्दी बताओ। तो वो कोची मेट्रो बनी है। और कोची मेट्रो में ही क्या था, इसी में वाटर मेट्रो की शुरुआत हुई थी, ठीक है। वाटर मेट्रो कोची में ही शुरू हुई थी बच्चों ना। वाटर टैक्सी मुंबई में, कहां? वाटर टैक्सी मुंबई में। और under water metro, under water metro बच्चों कहां पर, जल्दी कमेंट करके बताओ। अंडर वाटर मेट्रो तो वो कलकत्ता में शुरू हुई है। कहां पर? कलकत्ता में, ठीक है बच्चों, कलकत्ता में शुरू हुई है अंडर वाटर मेट्रो। अगला सवाल है हमारा, किस डॉक्यूमेंट्री ने पिचानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट का पुरस्कार जीता है? तो जीता है द एलिफेंट विस्पर्स ने बच्चों, ठीक है। नेट एलिफेंट विस्पर्स किसका है? ये नेटफ्लिक्स का है बच्चों, ठीक है, नेटफ्लिक्स का है। किसने बनाया? कार्तिकी गोंजाल्विस और गुनीत मोंगा ने। कार्तिकी गोंजाल्विस और गुनीत मोंगा ने बच्चों। कौन सी भाषा की डॉक्यूमेंट्री है? तमिल भाषा की ये डॉक्यूमेंट्री है, ठीक है। भारत ने अब तक कौन कौन से पुरस्कार जीते हैं? भानु अथैया ने सबसे पहले जीता ऑस्कर बच्चों 1982 में। सत्यजीत रे दूसरे थे जिन्होंने जीता, रेसुल पुकुट्टी ने जीता, गुलजार ने जीता हुआ है, भानु अथैया ने, सत्यजीत रे ने, रेसुल पुकुट्टी ने, गुलजार ने जीता हुआ है, ए आर रहमान ने जीता हुआ है, कार्तिकी गोंजाल्विस और गुनीत मोंगा की द एलिफेंट विस्कर्स को मिला हुआ है बच्चों, और ट्रिपल आर के नाटू नाटू को मिला हुआ है, ठीक है। चलो, किस कंपनी ने तमिलनाडु का जो अपना प्लांट है उसमें सभी महिलाओं की एक प्रोडक्शन लाइन का अनावरण किया है? तो यह किया गया है बच्चों अशोक लेलैंड के द्वारा। किसके द्वारा? अशोक लेलैंड जो कंपनी है उसके द्वारा किया गया है। सारी प्रोडक्शन लाइन महिलाओं की है। किसकी है बच्चों? महिलाओं की। क्या अमेरिका की कौन सी बैंक ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है? तो अभी हाल ही में अमेरिका की कौन सी बैंक ने बच्चों? Silicon Valley Bank, S जो बैंक है उसने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है अभी हाल ही में, ठीक है, सिलिकॉन वैली बैंक। किसने कर्नाटक में विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? तो यह किया गया है पीएम मोदी के द्वारा। कितने मीटर का बच्चों? 1505 मीटर का। कौन से जंक्शन पे? श्री सिद्धारुद्धा स्वामी जी हुबली जंक्शन, श्री सिद्धारुद्धा स्वामी जी हुबली जंक्शन पे किया गया है, ध्यान रखना है बच्चों। लगभग कितनी इसमें लागत लगी है? 20 करोड़ के करीब की इसमें लागत लगी है। कितनी? 20 करोड़ के करीब की बच्चों, ठीक है। और इसके दौरान कौन सी आईआईटी का उद्घाटन किया गया? हुबली धारवाड़ का। कौन सी का बच्चों? धारवाड़ का, ध्यान रखना है। किस राज्य ने रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू की है और ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है बच्चों? ये बन गया है कौन सा? उत्तराखंड, ऐसा करने वाला पहला। नदियों में नाइट नेविगेशन चलाने वाला असम पहला राज्य है। कौन सा बच्चों? नदियों में नाइट नेविगेशन। हिंदी में एमबीबीएस शुरू करने वाला कौन सा है? मध्य प्रदेश है, ठीक है। हिंदी में एमबीबीएस शुरू करने वाला याद रखना है बच्चों, मध्य प्रदेश पहला राज्य बना है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, prevention of money laundering act जो है एक, उसमें कौन से प्रोडक्ट्स को, किन उत्पादों को और शामिल कर लिया गया है? तो उनमें शामिल कर लिया गया है बच्चों किसको? वर्चुअल डिजिटल असेट्स को भी, यानी जो डिजिटल संपत्ति है उनको भी इसमें शामिल कर लिया गया है। चुनाव के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन जल्दी बताओ, क्या ये गुरुग्राम में या बंगलुरु में? गुरुग्राम या बंगलुरु? तो बंगलुरु में किया गया बच्चों। किसके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया? तो हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, ठीक है बच्चों, और हमारे जो दो और साथ में इलेक्शन कमिश्नर हैं, अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल, ठीक है। तो चुनाव में जो चुनाव की प्रक्रिया होती है उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए वोट फेस्ट का आयोजन बच्चों किया गया है, ठीक है। चलो इसके अलावा एक और हैकाथन इलेक्ट्रॉन 2023 का भी यहां पर उद्घाटन किया गया है बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल है हमारा, किसने भारत का जो राष्ट्रीय अभिलेखागार है यानी नेशनल आर्काइव्स जो है बच्चों, उसके 133वें स्थापना दिवस पर महिला और राष्ट्र निर्माण अठारह सौ सत्तावन से गणतंत्र इस शीर्षक वाली प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। तो भारत का जो नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया है ना, नेशनल आर्काइव ऑफ इंडिया, उसको हो गए 133 साल, 133वें स्थापना दिवस के अवसर पर अर्जुन राम मेघवाल ने इसका क्या किया है बच्चों, एक प्रदर्शनी का उद्घाटन किया जिसका विषय था महिला और राष्ट्र निर्माण अठारह सौ सत्तावन से गणतंत्र, ठीक है। कृत्रिम बुद्धि यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा संचालित दुनिया का पहला रेडियो प्लेटफॉर्म जो है उसका नाम क्या है? जल्दी बताओ क्या नाम है? क्या रेडियो जीपीटी उसका नाम है? बिल्कुल रेडियो जीपीटी उसका नाम है। 2023 में जो शंघाई सहयोग संगठन है उसकी अध्यक्षता किस देश के पास है बच्चों? भारत के पास है। इसने, इसने कौन से भारत के शहर को अपनी कल्चरल और बच्चों साथ में टूरिज्म कैपिटल घोषित किया है एससीओ ने? तो वाराणसी को किया है, ठीक है। क्या वाराणसी को अभी हाल ही में क्या बच्चों ईट राइट स्टेशन का दर्जा भी मिला था फसाई से? ईट राइट स्टेशन का दर्जा भी क्या वाराणसी को हाल ही में मिला था? जल्दी बताओ बच्चों, ईट राइट स्टेशन है ना, यानी जिस खाने पे, जिस स्टेशन पे खाने लायक क्या हो बच्चों, खाना हो, ठीक है, खाना जो है वो खाने लायक क्वालिटी का हो, तो फसाई के द्वारा वाराणसी को यह भी घोषित किया गया था बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने विभिन्न शहरों में शहरों के विकास का मार्गदर्शन करने के लिए 2041 के लिए एक मास्टर प्लान जारी किया है? तो बच्चों शहर को कैसे डेवलप किया जाएगा, इसके लिए एक मास्टर प्लान लेके आए हैं दिल्ली के लिए। किसके लिए? दिल्ली के लिए। हिंद महासागर में कौन सा बहुपक्षीय नौसेना का अभ्यास शुरू हुआ है? तो आपको पता है हरिमऊ शक्ति तो भारत और मलेशिया के बीच में, वज्र प्रहार भारत और अमेरिका, हरिमऊ शक्ति भारत और मलेशिया, वज्र प्रहार भारत और अमेरिका। डेजर्ट फ्लैग बहुपक्षीय है, यूएई के द्वारा आयोजित है, लेकिन एयर फोर्स का है, क्योंकि फ्लैग तो कहां फहराता है, हवा में ही फहराता है बच्चों, ठीक है। तो ला पेरोस, ला पेरोस जो है ये अभी हिंद महासागर में शुरू हुआ था, इसे किसने आयोजित किया? फ्रांस ने आयोजित किया। फ्रांस के अलावा इसमें कौन से कंट्री हिस्सा लेते हैं? क्वाड कंट्री, यानी ये पांच देशों का है, फ्रांस प्लस क्वाड। कौन कौन है बच्चों इसमें? फ्रांस प्लस क्वाड है। कौन कौन है? फ्रांस प्लस क्वाड इसमें है, ध्यान आपको रखना है, ठीक है। चलो द्विवार्षिक है, ये क्या है? द्विवार्षिक है, नौसेना का है, क्योंकि हिंद महासागर में, जो हिंद महासागर में होने का मतलब ही क्या है कि नौसेना का है फिर बच्चों, ठीक है। चलो एशिया की कौन पहली महिला लोको पायलट वंदे भारत का संचालन करेंगी? तो वंदे भारत जो ट्रेन है आपको पता होगा, उसका संचालन पहली बार कोई महिला करने जा रही है, महिला ने किया है, और वो है उनका नाम सुरेखा यादव। क्या नाम है? सुरेखा यादव बच्चों, याद रखना है, ठीक है। सुरेखा यादव जो है कहां से? महाराष्ट्र में सोलापुर से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल तक ये चलाएंगी, ठीक है बच्चों। चलो, किस कंपनी ने आरबीआई से इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा प्राप्त किया है? आईआरईडीए ने किया है। फुल फॉर्म क्या है? Indian renewable energy development agency, Indian renewable energy development agency, Indian renewable energy development agency. ये जो है इसने इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा प्राप्त किया है आरबीआई से। बच्चों कि, किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल, जो अवैध प्रवास होता है देश में, अवैध तरीके से लोग घुस जाते हैं, उसके खिलाफ एक बिल लेके आया है, कौन सा देश लेके आया है? तो ये यूके लेके आया है। कौन बच्चों? यूके यानी ब्रिटेन लेके आया है इसके खिलाफ एक बिल, ठीक है। एससीओ की पर्यटन मंत्रियों की बैठक की मेजबानी, तो बच्चों क्योंकि पर्यटन राजधानी कौन सी घोषित की गई है? काशी यानी कि वाराणसी। तो भाई ये जो है एससीओ के पर्यटन मंत्रियों की बैठक भी कहां पर? काशी में ही, क्योंकि यही तो हमारी कल्चरल और टूरिज्म कैपिटल बनाई गई है भारत की एससीओ की बच्चों, ठीक है। एससीओ की तरफ से भारत का जो शहर है वाराणसी, उसे घोषित किया गया है कल्चरल और टूरिज्म कैपिटल एससीओ की, जिससे एससीओ देशों के बीच में, शंघाई कोऑपरेशन कंट्रीज के बीच में, जिसमें आठ सदस्य हैं, ईरान अभी शामिल होना है बच्चों। लगभग लास्ट ईयर फाइनली हो गया था, पता नहीं फिर क्या उसमें इश्यू रहा कि वो फॉर्मल सदस्य नहीं बन पाया है। तो नौवां सदस्य इसका ईरान बनने वाला है। क्या बच्चों? ईरान। आपको पता होगा भारत और पाकिस्तान इसमें कब, 2017 में इंडिया और बच्चों पाकिस्तान जो है इसमें शामिल हुए थे, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान इसमें कब शामिल हुए थे? इसमें शामिल हुए थे 2017 में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। चलो, सिपरी की एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक यानी इंपोर्टर है 2018 से 2022 के बीच में? तो जो पहला, इससे पहले वाला वो था बच्चों, जो इससे पहले वाला क्या था, अवधि थी, उसमें 11% की कमी आई है, यानी हम जितना पहले मंगाते थे हथियार उससे 11% कम खरीदते हैं, लेकिन फिर भी हम सबसे बड़े आयातक हैं, ठीक है, सबसे बड़े। दूसरे नंबर पे कौन है? सऊदी अरेबिया, यानी कि वो जो रियाद जिसकी राजधानी है, ठीक है बच्चों, सऊदी अरेबिया दूसरे नंबर पे है हथियारों को इंपोर्ट करने के मामले में। 20 से 23 मार्च तक चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप असम में खेली जा रही है। कहां पे बच्चों? असम में खेली जा रही है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में सबसे गेंद में 50, सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले तो अक्षर पटेल हैं। कौन है बच्चों? अक्षर पटेल हैं सबसे कम गेंदों में 50 विकेट लेने वाले भारतीय। कौन बच्चों? भारतीय। नितिन गडकरी ने किस शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों बसों का अनावरण किया है? यानी मेथनॉल से चलने वाली पहली बार बसें जो हैं इस शहर में चलाई गई हैं, तो बंगलुरु में चलाई जा रही हैं। कहां पे? बंगलुरु में बच्चों। कौन से केंद्र शासित प्रदेश में जनता के लिए एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन, यानी वो जो फूलों का जो बगीचा है ना बच्चों, उसे खोला जा रहा है? तो आपको पता है जम्मू कश्मीर में इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन है। क्या है? इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन, जिसे किस नाम से भी जाना जाता है? सिराज बाग नाम से भी जाना जाता है बच्चों, ठीक है। तो ये है, ये खोला जा रहा है, ठीक है। कहां पे खोला जा रहा है? ये खोला जा रहा है बच्चों कल से 19 मार्च से, कहां पर? जम्मू और कश्मीर में, याद रखना है, ठीक है। व्यास सम्मान 2022 बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों। व्यास सम्मान में राशि मिलती है 4 लाख रुपए, है ना। किसके लिए दिया जाता है? हिंदी भाषा के लिए दिया जाता है। पिछले 10 वर्षों के लिए दिया जाता है, 10 वर्षों में वो पुस्तक लिखी गई हो, ठीक है। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है बच्चों, है ना। उन्नीस सौ में पहली बार दिया गया था। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार दिया गया था बच्चों, याद रखना है। इस बार कौन सी पुस्तक के लिए, पागल खाना पुस्तक के लिए दिया जा रहा है? किसको दिया जा रहा है? ज्ञान चतुर्वेदी को बच्चों दिया जा रहा है। किसको? ज्ञान चतुर्वेदी को। और ये बत्तीसवां है। कौन सा है? बत्तीसवां, आपको याद रखना है, ठीक है। बेस्ट एक्ट्रेस मिशेल योहो को मिला है। ब्रेंडन फ्रेजर को बच्चों बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है ऑस्कर में। कौन सी मूवी इनकी? The well है। कौन से ऑस्कर थे? पिचानवे में थे। कब शुरू हुए थे? 16 मई उन्नीस सौ उनतीस में शुरू हुए थे। और बच्चों बेस्ट पिक्चर का award everything everywhere all at once, इसे कुल मिला के कितने अवार्ड मिले हैं? तो सात अवार्ड इसे कुल मिला के मिले हैं। क्या सबसे ज्यादा अवार्ड इसी को मिले हैं? बिल्कुल इसी को मिले हैं बच्चों, ठीक है, बिल्कुल इसी को मिले हैं, ध्यान रखना है। बेस्ट डायरेक्टर डेनियल क्वान और डेनियल शाइनर्ट बच्चों। एन आयरिस गुड बाय को मिला है best live action short film का अवार्ड बच्चों। बेस्ट इंटरनेशनल मूवी का all quiet on the western front किसको मिला है? बेस्ट इंटरनेशनल मूवी का all quiet on the western front को मिला है बच्चों। बेस्ट कॉस्ट्यूम डिवाइस जो डिजाइन है उसका सेकंड टाइम मिला है रूथ ई कार्टर को। किसको? Ruth E Carter. Best animated movie का अवार्ड मिला है पिनोचियो को। किसको? पिनोचियो को मिला है बेस्ट एनिमेटेड मूवी का। बेस्ट बच्चों सहायक अभिनेता का के हुए क्वान और जेमी ली कर्टिस मिला है बच्चों बेस्ट सहायक अभिनेत्री यानी कि सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड, ठीक है। चलो तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन क्या भोपाल में हुआ है? बिल्कुल भोपाल में हुआ है बच्चों। अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस क्या चौदह मार्च का है? क्या यह पाई के मान को भी रिप्रेजेंट करता है चौदह मार्च? क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे ऐसे ही लिखते हैं, पहले लिखते हैं मंथ फिर लिखते हैं डे, ठीक है। तो चौदह मार्च क्योंकि ये पाई का मान होता है, बिल्कुल यही थी, सही बात है। और इस दिन किस महान व्यक्ति का जन्मदिन है? तो इस दिन बच्चों अल्बर्ट आइंस्टीन का चौदह मार्च को जन्मदिन होता है, ठीक है। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया इसकी मेजबानी करने जा रहा है? तो क्योंकि यह कार्यक्रम संबंधित है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से, किससे? फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से संबंधित है, इसलिए ये मंत्रालय ही इसे क्या कर रहा है बच्चों, आयोजित करने जा रहा है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग ध्यान रखना है, ये मंत्रालय ही इसे आयोजित करने जा रहा है बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल है हमारा, किस संस्था ने लैंडस्लाइड एटलस ऑफ इंडिया, यानी जहां पर लैंडस्लाइड होने के ज्यादा चांस होते हैं, वो जो है बच्चों जारी किया है? तो वो किया गया है इसरो के द्वारा। किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। उल्पिन जो है वो कितने अंकों का एक अल्फा न्यूमेरिक नंबर है, यानी कि एक जो अलग से पहचान दी जा रही है हर जमीन को, unique land parcel identification number. तो ये चौदह कितने अंकों का बच्चों? चौदह अंक, और इसमें क्या है, अक्षर और अंक दोनों हैं मिले हुए, ठीक है, अल्फा न्यूमेरिक है। कौन तमिल लेखक हैं बच्चों? कौन? पेरुमल मुरुगन है। इनकी पुस्तक है जिसका अनुवाद कराया गया अंग्रेजी में, उस अंग्रेजी वाले को नॉमिनेट किया गया है किसके लिए?
बुकर इंटरनेशनल के लिए, क्योंकि पिछले बार जैसे गीतांजलि श्री की पुस्तक भी क्या थी, ट्रांसलेटेड थी, उसको भी किया गया था। तो ये पियरे इसकी पुस्तक है इनकी, ठीक है। चलो, वैसे कौन सी पुस्तक है ओरिजिनल? पुक्कुली ओरिजिनल है। कौन सी भाषा की है? तमिल भाषा की है। इसको किसमें कर दिया बच्चों? कन्वर्ट अंग्रेजी में कर दिया। किसने कर दिया? अनिरुद्धन वासुदेवन ने कर दिया। और इसलिए फिर ये बुकर इंटरनेशनल के लिए शॉर्ट लिस्टेड हो गई, क्योंकि बुकर इंटरनेशनल के लिए वही पुस्तक शॉर्ट लिस्टेड होती है जो कि अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर दी गई हो। किसी भी पुस्तक किसी भी और भाषा में लिखी गई हो, लेकिन अंग्रेजी में जिसे ट्रांसलेट कर दिया गया हो, यह आपको याद रखना है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 मार्च को मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या है? Empowering consumers through energy transition, इस बार की थीम है, ठीक है। कौन से दिग्गज अभिनेता हैं? समीर खाखर हैं जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया इकहत्तर वर्ष की आयु में। किसने? इकहत्तर वर्ष की आयु में। कौन सा देश CO2 आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बन गया है? तो इस CO2 को इंपोर्ट करने वाला और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला देश बना है कौन सा बच्चों, जल्दी बताओ। तो ये देश बन गया है कौन सा? डेनमार्क। कौन बन गया है? डेनमार्क बन गया है। इस्लामोफोबिया दिवस मनाया जाता है 15 मार्च को। कब? 15 मार्च को। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार जो पॉल्यूटेड कंट्रीज हैं उनमें भारत की रैंक क्या है? आठवीं रैंक है। पिछले बार कौन सी थी? पांचवी थी क्या बच्चों, जल्दी बताओ। पिछले साल पांचवें नंबर पे थी। कितने? पांचवें नंबर पे। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो है, बीआईएस जिसे हम कहते हैं, वो छात्रों के लिए कौन सी पहल शुरू कर रहा है? तो लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड। कौन सा? लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड पहल उनके द्वारा शुरू की जा रही है बच्चों। रक्षा मंत्रालय कितने डॉर्नियर विमान खरीद रहा है बच्चों? छह। कौन सी कंपनी से? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से। किससे बच्चों? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से। कौन से पूर्व सांसद ने एक पुस्तक लिख दी है, Mundaka Upanishad the gateway to eternity? इसका विमोचन किया गया है किसके द्वारा? जगदीप धनखड़ के द्वारा, जो कि हमारे उपराष्ट्रपति हैं, और ये पुस्तक लिखी गई है डॉक्टर कर्ण सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? डॉक्टर कर्ण सिंह के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। कौन सेंट्रल बैंकिंग द्वारा governor of the year nominate हुए हैं बच्चों? Governor of the year central banking के द्वारा शक्ति शक्तिकांत दास को नॉमिनेट किया गया है। ये क्या है सेंट्रल बैंकिंग? एक इंटरनेशनल बच्चों इकोनॉमी पर रिसर्च करने वाली पत्रिका है, है ना, रिसर्च करने वाली एक पत्रिका है। और कारण क्या मिला है बच्चों, क्यों मिला है इनको, शक्तिकांत दास को ही क्यों गवर्नर ऑफ द ईयर की उपाधि दी गई? तो कठिन समय में जो उन्होंने लीडरशिप दिखाई बैंकिंग में, ठीक है, भारत को जिस तरह से संभाला रिजर्व बैंक की मदद से बच्चों, कौन से कोविड वगैरह के टाइम में, तो उसके लिए, ठीक है, उस वजह से याद रखना है।
ठीक है, चलो। और कौन से बैंक को central bank of the year पुरस्कार मिला है? नेशनल बैंक ऑफ यूक्रेन, है ना। यूक्रेन के जो सेंट्रल बैंक है उसे central bank of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अमेरिका ने भाई भारत में राजदूत के तौर पे किसे नियुक्त करने के लिए क्या कर दिया है, अप्रूवल दे दिया है, एरिक गारसेटी को, ठीक है, एरिक गारसेटी। कौन से तमिल लेखक लेखक हैं 2022 के लिए जिन्हें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? बच्चों सरस्वती सम्मान भी के के बिरला फाउंडेशन का है। किसका? के के बिरला फाउंडेशन। 1991 से इसकी शुरुआत हुई। 22 भाषाएं जो हमारी कौन सी आठवीं अनुसूची में, एट्थ शेड्यूल में जो हमारी 22 भाषाएं मिलती हैं तो उसके लिए, है ना, उसके लिए दिया जाता है। 15 लाख रुपए की राशि दी जाती है, ध्यान रखना है। पिछले 10 साल, क्योंकि सेम फाउंडेशन का है, व्यास सम्मान भी तो इसी फाउंडेशन का था, तो सेम उसी का है, ध्यान रखना है, ठीक है, तो इसी का है, तो 10 साल के लिए। तो अब आपको पता हो गया है कौन कौन, ये वो ज्ञान चतुर्वेदी थे, ये कौन हो गए बच्चों, ये हो गए हैं कौन, तमिल लेखक शिवशंकरी हैं ये, ठीक है, तमिल लेखक शिवशंकरी, इनको दिया जा रहा है, ठीक है, सरस्वती सम्मान इनको दिया जा रहा है इस वर्ष के लिए, 2022 के लिए। भारत और किस बैंक ने ग्रीन एनएच कॉरिडोर परियोजना के लिए ऋण पर समझौते पर साइन किए हैं? तो ग्रीन एनएच कॉरिडोर जो 4 राज्यों से होके जाएगी, भारत और वर्ल्ड बैंक के बीच इसके लिए एक ऋण समझौता भी किया गया है भारत और वर्ल्ड बैंक के बीच। किस देश ने औपचारिक रूप से मैकमोहन जो रेखा है वो भारत और चीन के बीच इंटरनेशनल सीमा के रूप में उसे मान्यता दी है, ठीक है, यानी उसे मान लिया है कि भाई वो इंटरनेशनल बाउंड्री है भारत और चीन के बीच, तो ये माना है क्योंकि चीन उसे मानता ही नहीं है, तो अमेरिका ने कहा है कि भाई हम मानते हैं कि ये ही मेन बाउंड्री है, ठीक है, यही बाउंड्री है। सरकार द्वारा गगनयान मिशन के लिए बच्चों जो गगनयान के उद्देश्य हैं उनको प्राप्त करने के लिए कितने करोड़ रुपए अलॉट किए गए हैं सरकार द्वारा? 9023, है ना, 9023 करोड़ रुपीज किए गए हैं, ठीक है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा कौन सी योजना भी लागू की गई है? तो रीच आउट योजना जो 6 विभिन्न उपयोजनाओं से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसमें बच्चों पृथ्वी विज्ञान से संबंधित अनुसंधान होगा, है ना, एजुकेशन पे जोर दिया जाएगा, ट्रेनिंग पे जोर दिया जाएगा, तो ये प्रोग्राम मेन होंगे इसमें रीच आउट में, ठीक है, रीच आउट में ध्यान रखना है। दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में दिल्ली कौन से स्थान पे है? जल्दी कमेंट करके बताओ, आप बताओ भाई कौन से स्थान पे है। यादव आर डब्ल्यू कह रहे हैं चौथा, बिल्कुल, सीमा, बबलू, धीरज, चलो बच्चों, ललित, सांवरमल, विपिन, बहुत बढ़िया, स्टडी मोटिवेशन, कीर्ति, आरती, विपिन, राहुल, नरेश, दीप्ति, बहुत बढ़िया, शिवू, अंकुश।
प्रेम प्रकाश, बहुत बढ़िया बच्चों, सिट्टू, वंदना, सारे के सारे बच्चों का बिल्कुल ठीक है। किशन, दीपिका, बहुत बढ़िया बच्चों। <laughs> चौथे नंबर पे, ठीक है, दिल्ली चौथे नंबर पे है, पहले नंबर पे लाहौर है, दूसरे नंबर पे चीन है, चीन का होटन, ठीक है, चीन का होटन जो है बच्चों, और तीसरे नंबर पे राजस्थान का क्या है, भिवाड़ी, ठीक है, राजस्थान का भिवाड़ी पिछले बार पहले नंबर पे था। कौन से नंबर पे था? पिछले बार पहले नंबर पे था, तो लाहौर इस बार पहले नंबर पे, ठीक है, दूसरे पे चीन का होटन जो शहर है। स्वतंत्रता के बाद से भारत में महिला साक्षरता तो पहले कितनी थी, 9% के आसपास, 68 और बढ़ गई, अब 77%, ठीक है। मेघालय इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का पहला संस्करण कहां पर? शिलोंग में आयोजित किया गया है बच्चों। कहां पे? शिलोंग में। यूएसए और यूके मिलकर किस देश को परमाणु ऊर्जा से चलने वाली जो पनडुब्बियां हैं, सबमरीन्स हैं, उनको उपलब्ध कराएंगे? तो ये ऑस्ट्रेलिया को कराएंगे बच्चों। किसको? ऑस्ट्रेलिया को कराएंगे, ध्यान रखना है, ठीक है। चलो, दक्षिण कोरिया और किस देश ने 5 वर्षों में सबसे बड़ा जो है बच्चों सैन्य अभ्यास किया है? तो अमेरिका और दक्षिण किसने? कोरिया ने फ्रीडम शील्ड नाम का अभ्यास है। क्या? फ्रीडम शील्ड नाम का अभ्यास, जो कि सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास माना जा रहा है, ठीक है। चलो बच्चों, ओपीएस के कार्यान्वयन के लिए ओल्ड पेंशन स्कीम लागू की जा सकती है नहीं, ये सारी चीजें देखने के लिए बच्चों किस राज्य सरकार ने समिति का गठन किया है? तो ये समिति का गठन किया गया है महाराष्ट्र के द्वारा। किसके द्वारा? महाराष्ट्र के द्वारा। आहार 2023 जो एशिया का सबसे बड़ा यानी Asia's largest international food and hospitality fair है, जहां पर लोग देखेंगे हमारा खाना, उसके बारे में जानेंगे, लोग हमारी अतिथि आतिथ्य यानी जो हम अतिथियों का सम्मान करते हैं उस कला को देखेंगे बच्चों। ये मेला शुरू किया गया है, जल्दी बताओ कहां, क्या गुरुग्राम में या दिल्ली में? ये दिल्ली में किया गया है। कहां पे? दिल्ली में ये आयोजित किया गया है। आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जो है इसका आयोजन, जल्दी बताओ, नई दिल्ली या गुवाहाटी या बेंगलुरु? तो ये भी नई दिल्ली बच्चों, ठीक है। वर्ल्ड फूड जो है वो भी नई दिल्ली, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो था वो भी, आहार मेला भी नई दिल्ली, ठीक है। और ये कहां पर? ये भी नई दिल्ली। चलो आज के सवालों पे आ जाते हैं बच्चों। आज के ये हो गया आपका वीकली रिवीजन जो अभी वीक के सवाल थे। आज के सवाल से पहले एक बात मैं आपको बता दूं, आ, परसों, परसों कितने तारीख है? 20 तारीख, ठीक है बच्चों, 20 मार्च। परसों से शाम को या तो 9 बजे बच्चों, मैं कंफर्म इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि कभी-कभी ऑफिस से ही लेट आना होता है, ठीक है। तो रैपिड फायर, करंट अफेयर के रैपिड फायर, ठीक है, जो कि 15 से 25 मिनट का होगा। वैसे कोशिश होगी 15 से 20 मिनट का ही, लेकिन मैक्सिमम कोई वीडियो 25 मिनट भी जा सकती है, जिसमें मोस्ट इंपोर्टेंट जो टॉपिक्स हैं करंट अफेयर के वो कराए जाएंगे। तो परसों पहली ही क्लास या तो 9 बजे, ऐसा मैं लगवाऊंगा 9 बजे ही बच्चों, जिस दिन ऑफिस से हम लेट होंगे उस दिन हम उसे 9:30 करवा देंगे और उसमें एक मैसेज भी पिन करवा देंगे, है ना। तो आप ये मत कहना कि जी आपने तो 9:30, पहले 9 थी 9:30, वो मजबूरी रहेगी, लेकिन वो क्लास अलग से शुरू हो जाएगी। एमटीएस वाले सारे बच्चे लेंगे उसे, ठीक है। एमटीएस वाले क्या करेंगे, सारे बच्चे उस क्लास को जरूर लेंगे, ठीक है। जिनका कोई भी एग्जाम अगले 2 महीने में वो लेंगे, लेकिन उस क्लास से आपको ना, उस क्लास से आपको कॉन्फिडेंस बहुत आएगा और चीजें याद बहुत जल्दी होंगी। जो पुराने बच्चे हैं जिन्होंने पहले वो रैपिड फायर टाइप की सीरीज ली है वो ये बात जानते हैं, ठीक है। रैपिड रिवीजन, रैपिड फायर वही वाली है, ठीक है। चलो तो सवाल देख लेते हैं हम। किस संस्थान ने एक व्यापक स्वनिगरानी ढांचा एटीएल सारथी लॉन्च किया है? स्वनिगरानी बच्चों, एक संस्थान है, एक इंस्टीट्यूट है, उसने खुद की निगरानी के लिए एक एटीएल सारथी, एक तो सारथी ऐप थी, मैंने आपको बताई थी सारथी ऐप, कि भाई आपको बेसिक चीजें जो सिखा रही थी, किसकी बेसिक चीजें इन्वेस्टमेंट की जो बता रही थी, तो वो तो थी सेबी की, है ना। वो किसकी थी? सेबी की ऐप थी सारथी। यह एटीएल यानी अटल टिंकरिंग लैब, एटीएल का मतलब ही क्या होता है? अटल टिंकरिंग लैब, लैब बच्चों, ठीक है। एटीएल की फुल फॉर्म है। तो एटीएल टिंकरिंग, अटल टिंकरिंग, टिंकरिंग जो लैब है, जो इनोवेशन से संबंधित हमारी लैब्स बनाई जा रही हैं पूरे इंडिया भर में, तो वो नीति आयोग या चुनाव आयोग? नीति आयोग बच्चों, है ना, क्योंकि नीति आयोग नई नई चीजों को अपनाने का, ये इसलिए तो बनाई है इंस्टीट्यूशन, नई नई चीजों को अपना के देश को बदलने के लिए तो ये बनाई है, ठीक है। तो अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग के तहत जो काम करता है, ठीक है, उसने अटल टिंकरिंग लैब्स यानी खुद की निगरानी के लिए एक ऐप इस तरह का लॉन्च किया है, ठीक है, एटीएल सारथी के नाम से। किसके नाम से? एटीएल सारथी। तो ध्यान रखना है। फरवरी 2023 में भारत में थोक मूल्य सूचकांक जो आधारित मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति मतलब महंगाई, यानी थोक की चीजों में जो महंगाई, ये आप सिंपल सी सिंपल सी बात करो कि भाई थोक मूल्य सूचकांक जिसे हम कहते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स, है ना, थोक मूल्य सूचकांक, तो होलसेल प्राइस इंडेक्स जो थोक वाली वस्तुओं में जो चलता है तो वो कितना है? क्या 3.85 है? क्या वो 3.85? बिल्कुल। और आपसे ना, क्योंकि आपका अप्रैल में पेपर होने की जिनकी उम्मीद है उनसे ये फरवरी का पूछा जा सकता है, ठीक है, फरवरी का ये पूछा जा सकता है कि फरवरी के लिए थोक मूल्य सूचकांक यानी होलसेल प्राइस इंडेक्स कितना रहा है। मार्च में तो अगर जल्दी अप्रैल में पेपर हो जाएगा तो मार्च का नहीं पूछेगा, क्योंकि महीना खत्म होने के बाद आंकड़े आते हैं, तो इसलिए मार्च का नहीं पूछेगा, लेकिन फरवरी के पूछे जाने की बहुत उम्मीद है, ठीक है। चलो भारतीय रिजर्व बैंक ने 2023 तक कितने देशों के बैंकों को रुपए में व्यापार करने की अनुमति दी है? 23 तक, अब तक उन्होंने कितने देश के बैंकों को दिए कि रुपए में व्यापार कर सकते हो? वरना तो भाई बाहर से तो हमारा जो व्यापार है हम अपनी करेंसी में थोड़ी करते हैं, बाहर का व्यापार तो और करेंसी में चलता है। लेकिन ये देखो आप कि जितनी ज्यादा हमारी करेंसी में व्यापार होने लगेगा उतना डॉलर की क्यों कीमत है? क्योंकि डॉलर की डिमांड है। तो जिस दिन रुपए की डिमांड होने लगेगी उस दिन रुपए की कीमत भी बढ़ जाएगी। तो 18 देशों को परमिट दिया हुआ है हमने कि वो चाहे तो रुपए में व्यापार कर सकते हैं। इसके लिए वोस्ट्रो अकाउंट्स खोले जाते हैं। क्या बच्चों अगर पूछा जाए वोस्ट्रो अकाउंट्स क्यों खोले जाते हैं, तो भाई रुपए में व्यापार के लिए जो आरबीआई अनुमति देता है बैंक्स को, विदेशी बैंक्स को रुपए में व्यापार करने की जो अनुमति दी जाती है वो वोस्ट्रो बैंक्स के थ्रू ही दी जाती है, वोस्ट्रो अकाउंट्स के थ्रू ही दी जाती है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश साझा बौद्ध विरासत पर पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का मेजबान है? जो साझा यानी सभी की मिलीजुली जो बौद्ध धर्म से संबंधित विरासत है उस पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन क्या ये दिल्ली में आयोजित हो रहा है? बिल्कुल ये दिल्ली में ही आयोजित हो रहा है बच्चों, ठीक है, दिल्ली में ही आयोजित हो रहा है। और ये शंघाई सहयोग संगठन इसके बच्चों इसके सहयोग से ये जो है किया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि शंघाई सहयोग संगठन में रहने वाले देशों का भी बौद्ध धर्म से जुड़ाव रहा है बच्चों, ठीक है, जो बौद्ध धर्म से जुड़ाव रहा है इसलिए शंघाई सहयोग संगठन के सहयोग से ये हुआ है बच्चों, ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, एमओएसपीआई के हालिया आंकड़ों के अनुसार बच्चों खुदरा मुद्रा स्फीति, देखो अभी तक हम क्या बात कर रहे थे, थोक मूल्य की, है ना, थोक वाली जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है। मुद्रास्फीति का मतलब है सिंपल महंगाई, इन्फ्लेशन, ठीक है। अब हम कर रहे हैं जो खुदरा वाले रिटेल वाली चीजें हैं, जैसे आप अपने घर के लिए नॉर्मल लेके आते हो, जैसे आप क्या करके आते हो बच्चों, अपने घर के लिए नॉर्मल लेके आते हो, तो जल्दी से कमेंट करके बताओ, जल्दी कमेंट करके बताओ कितनी है, छह, कितनी, छह दशमलव चार चार, है ना, छह दशमलव चार चार। आप वैसे भी देखते हो ना कि जब आप कोई एक एक चीज लेके आते हो तो वो थोड़ी महंगी मिलती है, जब आप बहुत सारी एक साथ चीजें लेके आते हो तो थोड़ी सी सस्ती मिलती है। वहां महंगाई जो दर है 3.85 है ना फरवरी के लिए, और यहां 6.44, ठीक है। इसमें क्या है बच्चों, 6.44 है। उस चक्रवात का क्या नाम है जिससे मलावी और मोजाम्बिक में अभी तेज हवाएं चली हैं और बच्चों मूसलाधार बारिश हुई है? अभी हाल ही में मलावी और मोजाम्बिक को जिसने क्या किया है, जिसने प्रभावित किया है, उस चक्रवात का नाम क्या है? क्या फ्रेडी नाम है? जल्दी बताओ। तो फ्रेडी नाम है, क्या है बच्चों? फ्रेडी नाम है, ठीक है, उस चक्रवात का। किस लेफ्टिनेंट जनरल ने सेना के शीर्ष चिकित्सक, आपको पता है सेना में मेडिकल कोर भी होती है, है ना, होती है ना मेडिकल कोर, तो उसमें कोई ना कोई तो उसमें भी सबसे ऊपर होता होगा। एक तो आर्मी के चीफ हो गए जैसे आपके जनरल मनोज पांडे हैं, वो तो ओवरऑल पहले नंबर पे हो गए, लेकिन उसके अलावा भी तो कोई होता होगा ना अपनी अपनी कोर का। तो ये कौन बने हैं जल्दी बताओ, क्या दलजीत सिंह बने बच्चों? क्या दलजीत सिंह बने हैं? बिल्कुल, दलजीत सिंह जो हैं, जो सीनियर मोस्ट मिलिट्री डॉक्टर हैं, तो ये बच्चों सबसे ऊपर सैन्य चिकित्सा कोर के चीफ बने हैं। कौन बने हैं? दलजीत सिंह बने हैं चिकित्सा कोर के चीफ, ठीक है। कौन बने हैं? दलजीत सिंह। भारत का जो पहला, भारत के पहले किस मानव अंतरिक्ष यान के लिए चार मिशनों में से पहला मई 2023 में लॉन्च किया जाएगा? भारत पहली बार मानव को भेज रहा है अंतरिक्ष में बच्चों। इसके लिए चार मिशन टोटल, यानी ये जो मिशन है हमारा कितने फेजेस में पूरा होगा? चार मिशन इसके अलग-अलग हैं, ठीक है। तो चार फेजेस में पूरा होगा। तो उसके लिए पहला जो मिशन भेजा जा रहा है वो मई में भेजे जाने की उम्मीद है, और उसका नाम है भाई टोटल ये जो मिशन है हमारा मानव अंतरिक्ष यान भेजने के लिए, मानव को अंत, मानव को अंतरिक्ष में भेजने के लिए, ठीक है, यानी मानव सहित अंतरिक्ष यान हम भेजेंगे। तो उसके लिए जो हमारा मिशन है, जिसके लिए 9023 करोड़ की राशि अभी हाल ही में आवंटित की गई है, उसके चार मिशन में से पहला कब जाएगा? मई 2023 में लॉन्च हो जाएगा। किसमें? मई 2023 में लॉन्च हो जाएगा बच्चों। फीफा के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आपको पता है जियानी इन्फेंटिनो अभी भी थे, ये फिर से री इलेक्टेड हुए हैं, ठीक है। क्या हुए हैं? री इलेक्टेड हो गए हैं। कौन बच्चों? जियानी इन्फेंटिनो, ठीक है। जियानी इन्फेंटिनो अभी तक भी थे, 2027 तक के लिए फिर से री इलेक्टेड हो गए हैं। फीफा की फुल फॉर्म अगर आपसे पूछी जाए, federation international de football association, ठीक है। इंटरनेशनल नहीं है, देखो इंटरनेशनल ई लगा रखा है क्योंकि ये उस लैंग्वेज में नहीं है बच्चों, ठीक है, ये उस लैंग्वेज में नहीं है, प्रॉपर अंग्रेजी में। तो federation international de football association, क्या नाम है? Federation inter, federation international de football association, ठीक है। चलो ये है। अगला क्वेश्चन है, सातवें अंतरराष्ट्रीय मधुमेह शिखर सम्मेलन, मधुमेह मतलब जो डायबिटीज से संबंधित है, वो कहां? पुणे में आयोजित किया गया है बच्चों। कहां पर? पुणे में आयोजित किया गया है diabetes, seventh international diabetes summit कहां पर? पुणे में आयोजित बच्चों की गई है, ठीक है। भारत और किस देश ने एक संयुक्त रूप से स्मारक डाक टिकट, स्मारक का मतलब है याद के, यादगार के तौर पे कमेमोरेटिव पोस्टेज स्टाम्प, क्योंकि 75 साल हो गए भारत को उस देश के साथ अपने संबंधों के, ठीक है। भारत पिछहत्तर देशों, पिछहत्तर साल से उस देश के साथ संबंध रखता है, ठीक है। तो ये कौन सा देश है जल्दी कमेंट करके बताओ। तो अभी एक डाक टिकट जो हमने जारी किया है लग्जमबर्ग के साथ, किसके? लग्जमबर्ग के साथ हमने डाक टिकट जारी किया है, ठीक है। चलो, भारत लग्जमबर्ग मित्रता के 75 वर्ष, ठीक है, 75 years of India Luxembourg friendship, ये इस तरह का डाक टिकट हमने किया है 75 साल पूरे होने पे, ठीक है। जैसे पिछले साल हमारे जब इजराइल के साथ 30 साल के संबंध हो गए थे, क्योंकि इजराइल के साथ हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशन बनने शुरू हुए 1992 में, तो क्या हुआ था बच्चों, तभी भी है ना, तभी भी हमने एक लोगो, स्मारक लोगो लॉन्च किया था। हाल ही में कौन, जियो सिनेमा, आपको पता है ना, जियो सिनेमा जो जियो कंपनी है उसकी एक ऐप है जियो सिनेमा, ठीक है। चलो, फिल्म वगैरह और ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं उसमें, है ना, आपको आईपीएल देखने को मिलती है, मैचेस देखने को मिलते हैं, स्पोर्ट्स, फिल्में, नाटक, ये सब देखने को मिलता है। तो कौन बने हैं जल्दी कमेंट करके बताओ। सूर्य कुमार यादव बने हैं क्या? सूर्य कुमार यादव, बिल्कुल सूर्य कुमार यादव बने हैं बच्चों, ठीक है, सूर्य कुमार यादव ही बने हैं। किस राज्य की विधानसभा में फूलदेई पर्व, फूलों से संबंधित है बच्चों फूलदेई पर्व, सिंपल आपसे पूछा जाएगा, आपको जवाब देना है उत्तराखंड में, ठीक है। उत्तराखंड में ये फूलदेई पर्व अभी हाल ही में मनाया गया है, ठीक है। वसंत ऋतु के स्वागत के लिए मनाया जाता है, किसके लिए? वसंत ऋतु के। टीसीएस ने अपना नया सीईओ किसे नामित किया है जो सितंबर अक्टूबर से पदभार संभालेंगे? कब से? लगभग सितंबर 2023 से पदभार संभालेंगे, लेकिन अभी बना दिया गया है किसको? के Krithivasan. TCS Tata consultancy service बड़ी महत्वपूर्ण जो है एक आईटी कंपनी है बच्चों, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से संबंधित कंपनी है, तो आईटी कंपनी है। तो ये जो है के कीर्तिवासन जो है इनको नया सीईओ नॉमिनेट किया गया है टीसीएस का। स्काईट्रैक्स द्वारा दुनिया के टॉप एयरपोर्ट की जो लिस्ट है उसमें कौन सा एयरपोर्ट पहले नंबर पे है बच्चों? इस बार बेस्ट एयरपोर्ट का खिताब किसे मिला है, जो कि कौन जारी करता है? स्काई ट्रैक्स जारी करता है। कौन? स्काई ट्रैक्स नाम की जो संस्था है वो जारी करती है। तो दुनिया का टॉप एयरपोर्ट इस बार कौन सा है, जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों। दुनिया का टॉप एयरपोर्ट इंडिया का हो जाए तो फिर तो बात ही क्या है बच्चों, फिर बात ही क्या है। तो सिंगापुर में चांगी एयरपोर्ट है। कौन सा? सिंगापुर में चांगी एयरपोर्ट है, वो दुनिया का टॉप एयरपोर्ट रहा है। क्या रहा है बच्चों? दुनिया का टॉप एयरपोर्ट, याद रखना है पहले नंबर पे, ठीक है। चलो पहले नंबर पे, जो पिछले साल पहले नंबर पे था वो दूसरे पे पहुंच गया, हमद अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि कतर में है बच्चों। कहां पर है?
कतर, ठीक है, कतर में है जो, तो वो हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो दूसरे नंबर पे, और टोक्यो का है हनेडा हवाई अड्डा वो तीसरे नंबर पे, ठीक है। टोक्यो में है हनेडा हवाई अड्डा, वो तीसरे नंबर पे है, ठीक है बच्चों, तीसरे नंबर पे है, याद रखना है आपको कौन सा, हनेडा। दूसरे नंबर पे हमद जो है कहां पर है, वो कतर दोहा में है। और बच्चों पहले नंबर पे चांगी एयरपोर्ट जो है कहां पर है, सिंगापुर में। धूम्रपान कानूनों के लिए किस शहर को स्वस्थ शहर का पुरस्कार मिला है? तो धूम्रपान कानूनों के लिए बच्चों कौन से शहर को मिला है स्वस्थ शहर का, जल्दी बताओ। क्या बंगलुरु को मिला है? बंगलुरु को, क्योंकि जो धूम्रपान करने से संबंधित कानून है ना, वहां वो इस तरह के हैं कि लोगों को डिमोटिवेट, डिस्करेज करते हैं क्या धूम्रपान करने से, वो डिमोटिवेट, डिस्करेज करते हैं बच्चों, याद रखना है आपको, ठीक है। चलो, कौन महिला भारत की जो है वो तजाकिस्तान में यूएन के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त हुई हैं? यूएन यानी यूनाइटेड नेशंस की तरफ से एक पद है रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर, जो वहां रह के चीजों को कोऑर्डिनेट करेंगी, है ना, कोऑर्डिनेट यानी कि समन्वय जिसे बोलते हैं, चीजों को एडजस्ट करने की कोशिश जो करेंगी बच्चों, ठीक है। तो भारत की कौन महिला है जो ताजिकिस्तान में, कहां, कौन से देश में, ताजिकिस्तान में, ध्यान रखना है, यूएन की रेजिडेंट को वो बनी है बच्चों कोऑर्डिनेटर, वो है के आर पार्वती। कौन है? के आर पार्वती। किसने नियुक्त किया है? एंटोनियो गुटरेस ने नियुक्त किया है। ये कौन है? ये यूएन के महासचिव हैं बच्चों, जिन्हें बोला जाता है सेक्रेटरी जनरल। जल्दी कमेंट करके बताओ, क्या यूएन के पहले महासचिव त्रिगवेली थे? यस या नो? क्या यूएन के पहले महासचिव त्रिगवेली थे? यस या नो? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ। बिल्कुल, यूएन के पहले महासचिव कौन थे? त्रिगवेली थे। बहुत बढ़िया बच्चों, है ना, कौन थे? त्रिगवेली थे। बहुत बढ़िया। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा पर मानवता की वापसी यात्रा के लिए एक स्पेस सूट की नई जनरेशन, जो बिल्कुल लेटेस्ट स्पेस सूट, जो कि बहुत बेहतर ढंग से क्या होगा, सूट करेगा जो उनको, जो अंतरिक्ष यात्री हैं उनको, तो इसके लिए बच्चों कौन सी कर रही है, कौन सी? ये नासा जो है वो काम कर रही है, ठीक है, नासा जो है वो काम कर रही है, ध्यान रखना है। और नासा का एक और जल्दी से बताओ, क्या आर्टेमिस 3 जो है, आर्टेमिस, वो क्या नासा का मून मिशन है? आर्टेमिस 3 जो है, क्या उसके तहत नासा चंद्रमा पर ही व्यक्तियों को भेज भेजने का काम कर रही है? जल्दी से कमेंट करके बताओ, क्या नासा आर्टेमिस 3 के तहत, जैसे हम आदित्य एल वन के तहत क्या कर रहे हैं, हम आदित्य एल वन के तहत क्या बच्चों सूर्य का अध्ययन करने की कोशिश करेंगे, सूर्य का। गगनयान के तहत हम क्या करेंगे, मानव भेज रहे हैं, ठीक है। और निसार हम क्या कर रहे हैं बच्चों, नासा इसरो का जो एक क्या है, एक और है बच्चों, नासा और इसरो का मिला जुला जो एक सैटेलाइट है जिसे निसार कहते हैं, तो उसके तहत हम पृथ्वी को ऑब्जर्व करने का काम करेंगे, ठीक है। अर्थ ऑब्जर्वेशन वाला ये उपग्रह है। तो ये सारी की सारी बड़ी महत्वपूर्ण चीजें हैं, आपको याद होनी चाहिए। किस राज्य के अरलम वन्यजीव अभ्यारण्य में पक्षियों की गणना में 161 नई प्रजातियां पाई गई हैं? तो 161 नई प्रजातियां हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट शायद ना हो, लेकिन अरलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है? हाल ही में चर्चा में रही अरलम जो है बच्चों वो कहां पर है, जल्दी बताओ, केरल में या गोवा में? तो वो केरला में है। कहां पर है? वो केरला में है बच्चों, ठीक है। कहां पर है? वो है केरला में। भारत और वर्ल्ड बैंक ने कितने राज्यों में green national highway corridor project के निर्माण के लिए एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ये मैंने बताया था आपको, कितने राज्यों में, कितने राज्यों में, जल्दी बताओ, कमेंट करके बताओ बच्चों। चार राज्यों में। कितने राज्यों में? चार। तो जो चार कह रहे हैं वो ठीक है, जो चार से ज्यादा कह रहे हैं वो ठीक नहीं है बच्चों, ध्यान रखना है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, अमेरिकी सीनेट ने भारतीय मूल के किस अमेरिकी को यूएस एयरफोर्स का असिस्टेंट सेक्रेटरी, पहली बार भारतीय मूल का कोई व्यक्ति यूएस की एयरफोर्स में असिस्टेंट सेक्रेटरी के पद पर पहुंचा है, और वो कौन है व्यक्ति, जल्दी कमेंट करके बताओ बच्चों। क्या वो रवि चौधरी हैं? बिल्कुल रवि चौधरी हैं। पहली बार ये इस पद पर पहुंचे हैं एयरफोर्स में असिस्टेंट सेक्रेटरी के पद पर पहली बार भारतीय मूल के कोई व्यक्ति पहुंचे हैं बच्चों, ठीक है। चलो, और दूसरा सवाल है, किस सेना ने देश के पहले सीडीएस जो हैं जनरल विपिन रावत, उनकी याद में दो अवार्ड देने की घोषणा की है? तो हमारे यहाँ तीन जो सेनाएं हैं उनमें से जो भारत की नेवी है, कौन सी बच्चों? नेवी, जो मालाबार युद्धाभ्यास भी करती है, ठीक है। तो इसने दो अवार्ड घोषित किए हैं, शुरू करने की घोषणा की है, जो किन के नाम पर दिए जाएंगे, किन की स्मृति में दिए जाएंगे, किन की याद में दिए जाएंगे बच्चों? तो याद में दिए जाएंगे किसकी में? जो हमारे फर्स्ट सीडीएस थे, ठीक है, first CBS CDS general Bipin Rawat की याद में दिए जाएंगे, ठीक है। तो अभी हमारे सेकंड सीडीएस कौन है? अनिल चौहान है बच्चों। कौन है? अनिल चौहान हमारे सेकंड सीडीएस हैं, याद रखना है, ठीक है। अनिल चौहान हमारे सेकंड सीडीएस हैं। चलो, तो रिवीजन बच्चों इसका करेंगे अब परसों, ठीक है। कल क्लास रहेगी नहीं, अगर आप चाहते हो तो एक बार और जहां से मैंने पढ़ाया है, क्योंकि सारी वो महत्वपूर्ण चीजें हैं, एक बार और देख लो, है ना। जो पूरे वीक का रिवीजन है वो तो बार बार करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसे एक बार फिर से देख सकते हो। बाकी एक बार मैं इसका रिवीजन आपको परसों भी करवा दूंगा, ठीक है। चलो, तो आपको पता चल गया, मैसेज मिल गया आपको आज का कि भाई परसों से या तो नौ बजे, अगर नौ पॉसिबल नहीं हुआ तो नाइन थर्टी शाम को, कब? शाम को, ठीक है, रैपिड फायर चलेगी, है ना, रैपिड फायर क्लास।
खास तौर पे जो अगले एक महीने के अंदर अंदर एग्जाम आ रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए, ठीक है। और ये बच्चों पांच दिन वीक में चलने की कोशिश इसकी रहेगी मेरी, दो छुट्टियां तो उसमें होंगी, है ना, दो छुट्टियां उसमें जरूर हो ही जाएंगी, इसलिए पांच क्लास आप एक्सपेक्ट करो, ये मत करना कि रोज ही आएगी, लेकिन जिस दिन नहीं आएगी <laughs> वो मैं आपको R W A current affairs में बच्चों वो बता दूंगा, ठीक है। जिस दिन क्लास आएगी उस दिन भी Telegram R W A current affairs में मैं आपको इसका लिंक शेयर कर दूंगा, और अगर नहीं आएगी तो फिर भाई पहले ही एक बार मैसेज कर दूंगा जिससे आप क्लास ना ढूंढो, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। ये जितने भी साथ के बच्चे हैं उन्हें भी बता देना, है ना, जो अभी आज क्लास में नहीं आए, क्योंकि शाम की क्लास कई बार कुछ बच्चों को पता भी नहीं रहती, उन्हें भी बता देना, उनके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण क्लास है, ठीक है। अभी के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों, ठीक है। नौ या साढ़े नौ जब भी बच्चों टाइम मिलेगा, ठीक है। चलो तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं परसों सुबह। धन्यवाद।